चाइना पूरी दुनिया भर में उल्टी गंका भाने के लिए मशूर है नहीं? मतलब चुहे के कच्चे बच्चे खाने हो चाइना को याद करो बंदर का कच्चा दिमाग खाना हो चाइना को याद करो पूरी दुनिया में कोरोना वाइरस फैलाना हो चाइना को याद करो मतलब कहीं भी अगर पुठे पंगे लेने हो तो चाइना को याद करो और ऐसी कुत्ते खासी चाइना ने सान 1958 को किया था जिसके कारण उसका अंजाम चाइना के तीन करोड लोगो को भूगतना पड़ा था तो अपने जीवन का असली आनंद लेने के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ अपने जीवन का असली आनंद उठाएं अब आगे बढ़ते हैं सन 1958 में चाइना के फार्मर चेर्मेन माउ जेडोंग नामो बड़े आजीब आजीब हैं माउ जेडोंग अरे जो भी नामो इसका इसने एक अभियान चालू किया जिसके तहत चाइना में चार तराखी जीवों को एक साथ मिलकर विलकुल साफ करना है चाइना से ये कसम खाली अब वो चार टाइप के जानवर भी जान लो कौन कौन थे पहला था मच्छड, दूसरा था मक्खी, तीसरा था चूहा और चौत्थी थी गोरिया चिड़िया अब जच साब इनका कसूर भी जान लो जिसके कारण इनको मौत की सजा दी गई है मच्छड का दोस ये था कि उसने मलेरिया फैलाई मक्खी का दोस ये था कि उसने हैजा फैलाया चूहे का दोस ये था कि उसने प्लेक फैलाया पर गोरिया का तेहां कोई दोसी नहीं था पर फिर भी वहाँ के अधिकारियों ने ये कहा कि गौरेईया का ये दोस्त है कि वहाँ के किसानों का सारा फसल खा जाती है जिसके वज़े से किसानों को बहुत बड़ा लॉस होता है इसलिए गौरेईया को भी मारा जाएगा फिर वहाँ के मायवों ने उनको मारना सुरू कर दिया अब यहाँ पर ऐसा हो रहा था कि जो मच्छड मक्खी और चुहे थे वो लोग तो कहीं नगई छुप जाते थे मच्छड मक्खी छोटी छोटी जगाओं में छुप जाते थे चुहे जमीन के अंदर घुच जाते थे पर चिडिया जो कि इंसानों के सबसे नजदी के रहती है खास कर गौड़ रही है चिडिया वो कहां चुप थी जिसके वज़े से वही इंसानों का सबसे पहला शिकार बनने लगी जहां भी उसे देखा जाता बस सीधे उड़ा दिया जाता अब चाइना की सरकार ने इस अभियान को एक प्रोटेस की तरफ फैला दिया अब जिसको जो मिलता वो उसको पीटने लगता नहीं नहीं मेरा मतलब यह नहीं है सब दे धना दन पीटने लगते और चिडिया को वहां से उड़ना परता ऐसे में कई वार ऐसा भी हुआ कि चिडिया उड़ते उड़ते ही जमीन पर गिर गई उड़ते उड़ते छोटी छोटी सी चिडिया होती है कई के पंक दर्द होने लगे कई प्यास के वज़े से उपर से ही गिर गिर कर जमीन में मरने लगे पर ये एक सी सगल वालों को अभी मजा नहीं आ रहा था अब ये क्या करने लगे कि जो पेड़ होते हैं उन पर चड़ चड़ के कोई भी घोसला मिलता उसको उजार देते अगर उसमें अंडे है तो अमलेट बना के खा जाते अगर उसमें कोई बच्चा है तो उसको मार देते या फिर गरम पानी में डाल देते चाकू से काड देते जो जो कर पा रहे थे वो वो कर रहे थे इन गौरईया के साथ ही है चाइना वाले इनके बस में होता बलतकार तक कर देते अब धीरे-धीरे करके चाइना से गौरईया का अस्तित्व बिल्कुल खतम सा होने वाला था अभी तक लोग चाइना में इतने ज़्यादा बेश्रम हो चुके थे कि वहाँ के स्कूल कॉलेजों में फंक्शन करवाया जा रहा था पबलिक में वहाँ के फंक्शन करवाया जा रहा था जो जितनी ज़्यादा गोरिया को मार रहा था उसको उतना बड़ा इनाम दिया जा रहा था मैडल दिया जा रहा था जिसके वज़े से वहाँ के लोगों में और जोस आ रहा था कि नहीं अब तो हम मारेंगे जाके हमको भी चाहिए ट्रॉफी हमको भी मेडल चाहिए इनाम का लालत सब के अंदर भर गया चाहिना में ही एक पॉलेंड इस्थित दूतावास है उस दूतावास में कई सारे चिडिया अपना जुंड बना बना कर घुस गए जैसे ही लोगों को पता चला कि कई सारी गोरहिया इस दूतावास में घुसे हुई हैं चाहिना वालों ने उस दूतावास को चारो तरप से घ और उसके अंदर जित्ते करमचारी थे उनको बाहर कर लिया और दूतावास को बाहर से बंद कर दिया गया उसके बाद उस धूतावास के बाहर ड्राम रखके टीन रखके थाली रखके ग्लास रखके जो जो बरतन मिला सब कुछ रखके पीटना सुरू किया लगातार दो दिन तक उस दूतावास के बाहर उन बरतनों को बजाया गया पीटा गया जिसके कारण अंदर आवाज के वज़े से सारी चिडिया मर गए और जब गेट खोला गया तो हजारों की संख्या में हुआ चिडिया की लाश्य मिली अंदर पर असली का आनी तो अब सुरू होने वाली थी क्योंकि अब तक सारी गोरिया मर चुकी थी अब भूगतने की बारी चाइना वालों की थी अब गौरईया चिडिया सारी मर गई थी कोई भी चिडिया नहीं बची थी इसलिए मातर दो सालों के अंदर ही किसानों की खेत में इतने ज़्यादा कीड़े हो गए कि वो फशल को एक रात में ही खा सकते थे इतनी ज़्यादा जनसंख्या बढ़ गई कीड़ों के और जब ग किसान कई सारे दवाईयों का यूज कर रहे थे पर कोई भी काम नहीं कर रहा था क्योंकि बहुत ज़्यादा जनसंख्या बढ़ती जारी थी लगा तार कीड़ों की वो एक दिन मारते दूसरे दिन उससे दुगने आ जाते और जैसे इस बात का पता सरकार को लगा सरकार ने प्रभमूरत देखिन 23 जैसा करोगे वैसा भरोगे इसलिए कभी भी चिडिया को आप कुछ भी मत करो हो सके तो छट पर थोड़ा दाना डाल दो मैं अपने छट पर पानी रखता हूँ आप भी अपने छट पर पानी रखो ताकि गर्मियों के टाइम में कोई भी चिडिया प्यास के वज़े से ना मरें और सहरों में तो वैसे भी आजकल चिडिया नहीं दिख रही इन टावरों के वज़े से टो पॉइंट ओ मूवी देखी नहीं है तो देख लो कुछ ग्यान में पड़ जाएगा वैल फिलाल मैं तो एक ऐसी एरिया में रहता हूँ जहां पर झाल